राजस्थान की राजधानी jaipur में सरकारी अस्पताल की घोर लापरवाही का मामला सामने आया है, जहां रविवार शाम सांगानेरी गेट इलाके में महिला अस्पताल के गेट नंबर एक के बाहर एक कुत्ता अपने जबड़े में मरा हुआ भ्रूण लेकर घूमता नजर आया। कुत्ते को देखते ही लोगों ने उसे पकड़ने की कोशिश की तो वह भ्रूण को अस्पताल में लगे ऑक्सीजन प्लांट के पास छोड़कर दीवार पर जाकर बैठ गया। वहीं घटना की जानकारी मिलने के बाद अस्पताल प्रबंधक ने इसकी जानकारी पुलिस को दी, जिसके बाद अब पुलिस मामले की जांच कर रही है। वहीं आपको बता दें, इस मामले में लालकोठी पुलिस थाने में महिला चिकित्सालय के हाउसकीपिंग सुपरवाइजर सोहन लाल की ओर से एक रिपोर्ट भी दर्ज कराई गई है। दरअसल अस्पताल परिसर में रविवार दोपहर के समय अस्पताल के पार्किंग एरिया के पास एक कुत्ता मुंह में मांस जैसा कुछ टुकड़ा लेकर घूमता नजर आया, जिसके बाद अस्पताल के हाउसकीपिंग स्टाफ ने जांच पड़ताल की तो कुत्ते के मुंह से मांस जैसे दिखने वाला टुकड़ा नवजात पाया गया। बता दें कि अस्पताल स्टाफ ने कुत्ते के मुंह से नवजात को देखने के बाद उसे छुड़वाया और जांच में मृत घोषित किया। बता दें, नवजात के शव को अस्पताल की मोर्चरी में रखा गया है। पुलिस ने सोमवार को पोस्टमार्टम के बाद भ्रूण का निस्तारण कर दिया और पता चला कि भ्रूण आठ महीने का नर था। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।
inkhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।